एक मर्तवा उइद मन मोहन सुनो बेटी इतवार के दिन दोस्तों के साथ एक गेट टूगेदर है ये खतम होती ही मैं आ जाओंगा बाबा बोले फोन में तो आप ही बताएं न मैं शाइकल कब खरी दिऊंगी सवाल था बिटिया रानी मीली के तरब से क्या साइकल हम सौंबार को नहीं खरी सकते जवाब था बाबा का मंडे को मुझे स्कूल जाना है न और सारे दोस्तों को पाटी के लिए उसी दिन बुलाना है मगर मेरे दोस्त बहुत दिन के बात मिल रहे हैं सोच रहा था सबसे मिलकर उसी दिन साम को ही निकल जाओं फोन रखकर अपनी धुन में हस्ते खेलते हुए बाहर निकल गई मिली को पता था बाबा जब भी दिल ली जाएंगे अपने सारे पुराने दोस्त से मिलेंगे और कुछ नए दोस्त बनाएंगे और अपनी मर्जी के हिसाब से ही आएंगे इसलिए हफ्ते पहले ही उन्होंने बाबा को जगा दिया था मेरे जनम दिन से पहले आपको आना ही है क्योंकि बाबा ने पहले ही बोल दिया था कि जनम दिन में उन्हें साइकल भेंट करेंगे मिली मन ही मन रिसाइट कर चुकी है कि जनम दिन के दिन ही वो नई साइकल लेके स्कूल जाएगी इसलिए संडे से पहले बाबो को याद दिला रही थी कि वो आके घर पहुँचे और उसे पूरा विश्वास था बाबा कभी भी उसकी बात नहीं डाले थी इतवार के दिन सबेरे लोगों की आवाज सुनकर मिली की निन तूट गई और सोचने लेगी साइद बाबा आ गये है मगर ये क्या क्या हो गया बाबा को ना इतवार के दिन आए ना उनकी जनम दिन में बाबा तो दिल्ली से लकनो आते आते बीच रास्ती में ही वो बहुत दूर चले गए जहां से वो कभी नहीं आएंगे मिली के बाबा और उन्हें मिलने कभी घर नहीं आएंगे उन्हें लोगों में से कोई एक बोल रहा था उनका तो इतवार के दिन आना था उस सनिस्चर को क्यों निकला आए मिली मन ही मन सोच रही थी बाबा को बहुत कुछ बोलना था और वो बोलते बाबा बाबा मैं तो मजाग कर रही थी आप सनिवार को क्यों आ गए आप रभी बार को आते तो यह अच्छा होता फिर मिली सोच रही थी बाबा को बलते बाबा आप जिस दिन भी आते उसी दिन हम साइकल खरी थे कोई जरूरी नहीं था इतना जल्दी आना बाबा आप अपने सारे दोस्तों से मिल के आते आप अपना सारा काम करके आते आप इतना जल्दी क्यों आ गया बाबा मगर वो किसी से कुछ भी नहीं कह पाई दोर दोर के जाके ममी के सारी में मुझ छुपाके जोर जोर से रोने लगी जोर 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 से रोने लगी जोर जोर से रोने लगी झाल झाल